नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, बिजली विभाग में जो वैकेंसी निकली है जिसमें 1500 पदों पर भर्ती होना था, बट सरकार ने अभी अभी ब्रेकिंग न्यूज़ दिया है। कल का यह न्यूज़ है कि अब पंद्रह सौ जग पंद्रह सौ की जगह तीन हज़ार पदों पर होगी भर्ती। तो इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है, उस कारण को आइए हम लोग देखते हैं कि यह इजाफा क्यों हुआ और इसका भी संशोधित विज्ञापन नहीं आया है। आजकल में बढ़ोतरी वाला विज्ञापन आ जाएगा और इसके लिए फॉर्म भी चालू हो चुका है। इक्कीस अगस्त से इसके लिए फॉर्म भराना चालू हो गए हैं। तो आइए इसी पर बात करते हैं पूरे मामले पर। तो दोस्तों जी हाँ, सरकार का बहुत बड़ा फैसला है कि पहले पंद्रह सौ के लिए वैकेंसी निकली थी, अब उसके जगह में तीन हज़ार पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी। यह देखा जाए तो बहुत ही अच्छा फैसला है शासन की तरफ से। दोस्तों, चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें एवं बेल घंटी के बटन को भी प्रेस करें ताकि ऐसे ही आने वाले जॉब रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे दिया गया उसको भी ज्वाइन जरूर करिए। तो दोस्तों, इसके पीछे जो भी कारण है आइए उसके बारे में बात करते हैं। तो ये रहा इसका कारण कि रायपुर में विगत पंद्रह दिनों से जो संविदा कर्मी थे लाइनमैन, वह हड़ताल पर थे कि हमारे रेगुलर की जाए और वेतन भी बढ़ाया जाए। तो निश्चित ही उनका रेगुलर तो नहीं किया गया है, बट वेतन में बढ़ोतरी की गई है। जो पहले आठ हज़ार मिलता था अब उसको बढ़ाकर तेरह हज़ार रुपये कर दिया गया है, मतलब पाँच हज़ार रुपये की बढ़ोतरी हुई है, क्योंकि पंद्रह दिनों से हड़ताल पर थे और शासन की तरफ से मतलब बार बार यह मांग किया जा रहा था संविदा कर्मियों की तरफ से कि भाई हमारे लिए रेगुलर पोस्ट किया जाए संविदा को, तो उसके लिए बीच का रास्ता निकाला गया है जिसमें उसके लिए पाँच हज़ार सैलरी बढ़ाई गई है, अब तेरह हज़ार दिए जाएंगे। और जो तीन हज़ार भर्ती है, जो पहले पंद्रह सौ भर्ती के लिए आवेदन मंगाया गया था, अब वह तीन हज़ार के लिए आवेदन दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि इस सब का माजरा क्या है। तो मेरे हिसाब से यही है कि जो भी देखा जाए कहीं ना कहीं बेरोज़गारों को कोई फ़ायदा नहीं होता दिख रहा है, क्योंकि इससे पहले क्या है, जो भी मेरिट बेस से भर्ती हुआ है वो लगभग सत्तर परसेंट प्लस वाले ही हैं और अधिकांश संविदा कर्मी इसमें फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो मेरे हिसाब से लगभग लगभग नाइन्टी परसेंट पोस्ट उन्हीं लोग के लिए रहेगा। लगभग पच्चीस सौ संविदा कर्मी हैं और जो बच्चे हैं इसमें एक फ़ायदा है, कुछ बेरोज़गारों को फ़ायदा होगा जो पाँच सौ पद बच जा रहा है। पहले तो पद बच ही नहीं रहा था क्योंकि पंद्रह सौ ही यहाँ पर भर्ती था और कैंडिडेट पहले से संविदा कर्मी जो पच्चीस सौ थे वो ऑलरेडी इसमें जुटे हुए थे। अब क्या होगा, अब पाँच सौ प्लस है तो देखा जाए तो पाँच सौ बेरोज़गारों को फ़ायदा हो जाएगा। तो आइए इसी पर और डिटेल में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया है। अगर आप फॉर्म भरना नहीं जानते हैं तो आप आराम से मोबाइल से फॉर्म भर सकते हैं, ये उसका साइट है, या आप कंप्यूटर से भी फॉर्म भर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर फॉर्म का भी जो तरीका है मैं आपको बता देता हूँ, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो सबसे पहले ये साइट खोलने के बाद आपको नीचे रिक्वायरमेंट में जाना है। रिक्वायरमेंट में आने के बाद ये आपका पेज खुल जाएगा। उसके बाद आप जिस संभाग से रिलेटेड हैं तो उस संभाग में आप जाकर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर ऑनलाइन के लिए क्लिक करेंगे, उसके बाद आपका पेज खुल जाएगा। फिर सामने आपका अप्लाई ऑनलाइन है तो इस ऑनलाइन में जाकर आपको क्लिक करना है, फिर आपका पेज खुल जाएगा। तो इसमें आप सभी डॉक्यूमेंट इसमें पढ़ लीजिए कि आप इस विभाग से हैं, मतलब इस संभाग से हैं कि नहीं हैं। उस, उसके हिसाब से आप नीचे जाकर यहाँ पर मैं सहमत हूँ, I agree को क्लिक करेगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वाला पेज खुल जाएगा। तो इसमें आपको सभी चीज़ें भरना है, किस किस संभाग से हैं, किस ज़िले से हैं, पूरा डिटेल आपको भरना है। ये एक प्रकार से सिंपल है। तो इस तरह आपको ये सबमिट करना है। तो ये इस तरह आप फॉर्म भर सकते हैं, आप मोबाइल से भी आसानी से फॉर्म भर सकते हैं और आप अपने चॉइस सेंटर में जाकर भी फॉर्म भरवा सकते हैं। तो दोस्त दोस्तों ऐसे में जो भी नए कैंडिडेट हैं, नए बेरोज़गार हैं, उसके लिए बहुत कम ही फ़ायदा है। और मेरे हिसाब से इसका जो सिलेक्शन है मेरिट बेस से नहीं होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट इसके लिए एग्ज़ाम लेना चाहिए, मेरा यह अनुरोध था। और मैंने कुछ अभ्यर्थियों को बोला भी था कि आप पहले से जाकर आवेदन दे दीजिए, तभी कुछ हो पाएगा। जब तक आप सामूहिक आवेदन नहीं देंगे तो उसके लिए कुछ नहीं हो पाएगा। तो निश्चित ही अगर आप लोग को एग्ज़ाम बेस पे चाहिए तो आप निश्चित ही एक बार जाकर वहाँ ऑफिस जाइए, ऑफिस में आवेदन दीजिए। और मेरे वीडियो के माध्यम से अगर शासन तक ये बात पहुँचती है तो निश्चित ही कोई भी रेगुलर एग्ज़ाम मेरिट के हिसाब से नहीं लेना चाहिए। इसके लिए हमेशा कंपटीशन एग्ज़ाम होना चाहिए, क्योंकि आप फीस ले रहे हैं लगभग तीन सौ रुपये जनरल ओबीसी के लिए और दो सौ आपका एस टी एस सी के लिए, तो इतना पर्याप्त है। एक ऑनलाइन आप मतलब आप एग्ज़ाम ले सकते हैं या ऑफलाइन भी एग्ज़ाम ले सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह यहाँ पर देखा जाए मेरिट के हिसाब से भर्ती की जा रही है तो निश्चित ही मेरिट में मेरिट वालों को ही फ़ायदा होता है, बट एग्ज़ाम में सभी को मौका दिया जाता है। और इसमें एक चीज़ और है कि जो जिस जो भी कैंडिडेट हैं, जो भी अभ्यर्थी हैं जिसका साठ परसेंट से कम है टेंथ में, तो मेरे हिसाब से उसको फॉर्म भरना उचित नहीं होगा। बट आप अगर भरना चाहते हैं, इच्छुक हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन था। और आगे आइए, इसमें कुछ और कड़ी है उसको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों ये एक अनुबंध वाला पैराग्राफ है, तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि आपको सिलेक्शन होने के बाद ये आपका पुराना है बारह सौ वाला, इसके जगह में अब आपको कुछ दिन बाद तीन हज़ार देखने को मिलेगा। और आपका जो नियुक्ति रहेगी वह तीन वर्ष की परीक्षा अवधि पर रहेगी। और जो आपका एज है वह अठारह साल से चालीस साल तक नॉर्मल के लिए, और S T S C O B C के लिए आपका पाँच साल छूट है, तो इस छूट का भी आप फ़ायदा ले सकते हैं। और यह आवेदन के लिए मैं आपको यहाँ पर बता दिया हूँ। सबसे नीचे आइए मैं आप यहाँ पर दिखा देता हूँ।
यहाँ पर शारीरिक दक्षता भी होगी, जिसमें 20 मिनट में सीढ़ी के सहायता से बिना, मतलब 20 मिनट में आपको बिना सीढ़ी के आपको 13 मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ना है। और दूसरा आपका है 15 मिनट में 25 किलोग्राम वजन की बोरी लेकर आपको 500 मीटर तक चलने की परीक्षण होगी। तो ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण देखा जाए तो यहाँ पर यह शारीरिक दक्षता है। तो नीचे में आइए, ये अनुबंध है जो कि देखा जाए तो सरकारी नौकरी में ऐसा अनुबंध नहीं होना चाहिए, बट बिजली विभाग है अपने हिसाब से यहाँ पर अपना नियम कायदा बनाते हैं। तो परिचारक लाइन के पद पर चयनित उम्मीदवार की नियुक्ति परीक्षा परीक्षा पर की जाएगी और परीक्षा पर नियुक्ति परीक्षार्थी द्वारा पावर कंपनी के साथ चार वर्षों के लिए अनुबंध निष्पादित किया जाएगा। तीन वर्ष का आपका परीक्षा अवधि रहेगा, बट आपका चार साल के लिए अनुबंध किया जाएगा एवं राशि के रूप में रूप में आपको पचास हज़ार रुपये जमा करनी होगी और अनुबंध अवधि समाप्ति के बाद यह राशि आपको वापस कर दी जाएगी। और इसमें इंपॉर्टेंट है, यदि परीक्षार्थी परीक्षा अवधि के में पावर कंपनी की सेवा से त्याग पत्र दे देता है अथवा स्थायीकरण हेतु अनुपयुक्त पाया जाता है तो ऐसी स्थिति में सुरक्षा निधि जब्त कर ली जाएगी। जैसे कि चुनाव में बॉन्ड भरा जाता है, उसी तरह से यहाँ पर ये लोग बॉन्ड भरा रहे हैं कि पचास हज़ार कि उससे पहले आप अगर छोड़ छोड़कर चले जाएंगे तो आपको पचास हज़ार रुपये डूब जाएगा। तो एक, एक तरह से देखा जाए तो सरासर गलत है। आप इसमें बंधन मुक्त रहें, मतलब बंधन में ही रहेंगे, हमेशा मुक्त नहीं रह सकते। तो इस तरह देखा जाए दोस्तों, यह बिजली विभाग की नौकरी है और जिसको भी जॉब की आवश्यकता है, सभी लोगों को, बेरोजगारों को जॉब की आवश्यकता है, आप फॉर्म डाल सकते हैं और अपने हिसाब से इसमें फॉर्म डालिए। बट मेरे हिसाब से इसमें एग्ज़ाम होना था ताकि सभी को मौका मिलता, भले ही आप संविदा कर्मी को बोनस दे देते। तो चलिए दोस्तों, और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप कमेंट कर कर अवश्य पूछें और चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखें, हम लाइक एवं शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों।